हेलो गाइज वेलकम अगें ओन मा यूट्यूब चैनल तो हमने स्टार्ट किया था क्या और इंट्रोडक्शन की बस बात की थी मैंने आपको यह भी बोला था कि मैं अगले वीडियो से क्या एक सिस्टेमेटिक वे में आपको पढ़ाऊंगा तो मैंने पिछले वीडियो में य आपको इन्फिलेशन देना चाहता हूं जैसे कल मैंने टांता है कि स्यू्च से जावॉन चींट्रश से वथिनों लों इन मों पढ़ाता है एको सिस्टम ऐनीगा अगे बात करेंगे हैं और सथाग क्या आग क्योम आमने व्यूंत से बकुनेगांगा मैंुलेशन से बसेब् चली क्या वनेगा हमारा बैवर क्या है कि आज घिसके बारे में ठोड़ा सा लू लेंattered कि हैं कि रूप क्या क्या है फिर हम लीकने हैं हम बात करेंगे कि इसके बारे में कुछ टर लूजिकल कुछ टर्म सैसे आपने सुना त्योंकि व्यगरा इस्पीसीज, इंडेमिक इस्पीसीज, ठीक है, और क्रिटिकल लिंक, इस्पीसीज, वेगरा, यह सब जो है, इको टोन, यह जो वर्ट से इनके बारे में हम आज स्टडी करेंगे, और हमारा जो नेक्स्ट वीडियो आएगा, उसमें हम बात किस के बारे में कर रहे होंगे, यह बायोटिक फेक्टर्स के बारे में, तो चलिए शुरू करते हैं, मैंने क्या बोला था कि क्या है सेल बोला था सेल से क्या बना रहा था मैं टीशू टीशू से क्या बना रहा था मैं और्गन और्गन से क्या बना रहा था और्गन सिस्टम फिर और्गन सिस्टम से क्या बनता है और्गनिजम फिर organism से क्या बन रहा है Population Population से क्या बन रहा है हमारा Community Community से क्या बन रहा हमारा Eco System Eco System से क्या बन रहा हमारा Biomes और Biomes से Finally हमारा क्या बनता है Bio Sphere तो कुछ ऐसे hierarchy चलता है क्या पहले सेल फिर टीसू और अइसे करती आंहां तक आता है आजा एंगे चुर्ट को ला हुआ इस चेप्टर में किसके बारे में बात कर रहोंगे लेकिन मैं इस वीडियो में आपको क्या बताने वाला हूँ मैं बात करूँगा थोड़ा सा community के बारे में और कुछ बात करूँगा जो कुछ term सा जिसका मैंने नाम लिया था ठीक है तो यह आप लिख लेंगे हमारा सबसे पहला term है इसमें उसके बारे में हम बात करते हैं देखिए यह आप यह मैं सूची का कि मैंने क्या है लिख के छोड़ दिया कि बाइव इस पर यह वगरा जब जयसे हम चिप्टर पढ़ लकता होंगा उससी चिप्टर में आपको बारे में बताओँगा हम यह आपसे एक और बात बोली थी क्या कि मैं ऐसा बारे में कब बताओंगा जब मैं ए vere一點. या, fary critic हम क्या बोलते है, यह क्या होता है? यह members किसके होता है? members of same species क्या है यह same species क्या होगे इनका environmental condition क्या होगा different होगा environmental condition different होगा इनमे genetic variation क्या होगा present होगा मैं इसको अभी example दे के समझाता हूँ ठीक मैं आपको क्या समझा रहा हूँ eco type मान लो कि यह hills ठीक यह जो population है यह hills पे है और यह plain area में हम लोग जहां रहते हैं वो कौन सा है plain area है और कुछ लोग कहां पे है hills पे है ठीक यह भी क्या है human beings यह भी human beings and animals ठीक दोनों क्या है same species के हैं ठीक ठीक फिर मैंने क्या लिखाता है कि environmental condition different होगा hills बोलने का मतलब और plain area का बोलने का मतलब आपको difference समझ में आ रहा होगा क्या temperature का difference आ गया environmental condition difference बोलने है पढ़ते है नाम की बहुत उचे पहाड़ों पे चड़ते हैं तो सांस लेने में problem होने लगती है उसके बारे में भी हम इसी चप्तर में बात करेंगे तो hills पे क्या है temperature भी कम होगा plain area में temperature normal होता है तो ऐसे कुछ करें क्या है environmental condition क्या है different हो गया genetic variation भी present होता है तो simple सा example था यार क्या की hills का population और plain area के population के क्या है environment में difference होता है तो वही difference क्या है इसमें होता है जो मैंने अभी पढ़ाया आपको क्या eco type में तो हमें eco type या eco species का मतलब क्या है बहुत simple सा था जियान में रखना है इसमें ज़्यादर कुछ समझाने वाला नहीं था इसलिए मैंने बगाती sort में इसको खतम कर दिया है जो हमारा दूसरा term हो है eqeats and eco pairs क्या बोलते हो उतको eqeats या फिर eco pairs भी बोलते है देखो यार जो हमारा eqo type था न और ये eqeats जो है न लगभग same है क्या यहाँ पर भी क्या है individuals किसके होते है same species के होते है मैं sort में लिख रहा हूँ आप लोग अपने सरी खेंगा detail में same species के होते है इनका भी environmental condition क्या होता है environmental condition different होता है यहाँ पर genetic variation कुछ नहीं होता है genetic variation absent लेकिन phenotypic variation क्या होता है present होता है जैसे example मान लो यह कोई plant है ठीक sorry या मैं तो नहीं बना रहा हूँ जैसे मान लोग यह कोई plant है ठीक है इस पे क्या है light पड़ा इस पे light पड़ा और यह कैसा हो गया green हो गया कैसा हो गया green plant हो गया देखो plant वही है कोई भी genotypic difference नहीं आया है लेकिन देखो genotypic difference क्या होता है कि हमें बाहर से नहीं दिख सकता है रेकिन phenotypic क्या है phenotype का मतलब क्या आता है यह phenotypic character वो character होता है जो कि हमारे naked eye से क्या है visible होता है तो देखो यह yellow plant था लेकिन इस पे light पड़ा तो कौन सा plant हो गया यह green plant हो गया मतलब क्या है यहाँ पर बस phenotype में change हो रहा पहले yellow दिखता था आप क्या दिख रहा है green दिख रहा है लेकिन plant क्या है same है तो कोई genetic difference नहीं आएगा तो यही हमारा क्या था ecaids stick आगे बढ़ता है अब हम बात करेंगे endemic species की किसकी endemic species की third हमारा क्या है endemic species यह species क्या है कि एक कोई particular area में पाया जाते है क्या है कि देखो इसका एक logic भी है कि यह endemic species कि ओले गए कहां से आगे कि बहुत सारे geographical area थे क्या कि मान लो कि यह कोई geographical area था ठीक है तो क्या होगा यह break हो गया break हो कि कोई किधर चला गया कोई किधर चला गया और जाके क्या है अलवालड क्या है continent वेगरा बन गया तो क्या है कि यहां पर जो एक साथ और्गिनिजम रहे थे जब ब्रेकडाउन हुआ तो क्या हो गया दूसरे दूसरे कॉंटिनेंट में चले गया है और दूसरे दूसरे जगह पर जाके क्या है वो उस पार्टिकूलर एरिया में ही पाए जाते है जैसे एक्जामपल के तौर पर अगर हम ल एरिया क्या फाउंड इरिया प्रॉब्लम क्या है इंका नंबर बहुत कम है नंबर इंका कि क्या है लेसिन नंबर और इंका जो extinction का chance है जो इनका extinction का chance है बढ़ता जा रहा है कि Half इंवाइरमेंट है बहुत ही बुरी तरीके से change हो रहा है जो कि आतो हमारे लिए favorable है ना ही जो animals है उनके लिए favorables है तो यह कंगारू रैट है किसा पाइल आता है भूंबर यह दर दब्लिय त क्या रटना नहीं है जाओगे तो तुम बहुत देपनिशन भी रहेंगे लेकि रटना नहीं है हमें बस समझते जाना है इनका मतलब क्या है ठीक है अब जो हैना बहुत इंपर्टेंट किया बहुत ही जाधा इंपर्टेंट जो चीज मैं पढ़ाने जा रहा हूँ AAPCOO NECTS TARM जो है वो क्या है की स्टून स्पेसीष भौत ही इंपर्टेंट है और बहुत ही काम का चीज़ है की स्टूनस्पेसीष अभी तक हमने तीन पढ़ लिया हमारा क्या यह चो था एक की स्कूरु किस्टोनी kind which देग जो करके सब्सक्राइब सद्में साट ले मायवblesTime इस हम घुलते हैं चोई सब्सक्राइब मसलब लबिल्डी चोंड कि क्या लिए पता है क्या कौन कौन सा एक होता है फ्रेस वेट और एक होता है ड्राइवेट ठीक जो हमारा फ्रेस वेट होता है यह वेरियेबल होता है क्या होता है और जो हमारा ड्राइवेट होता है यह अच्छा इसमें डिफरेंस क्या है फ्रेस वेट और ड्राइवेट क्या बोल रहा हूँ हमारा होता है यह constant होता है और constant होता है इसलिए क्या है यह accurate data होता है क्या या जो variable होगा उससे तो तुम कोई accurate data तो नहीं निकाल सकते हो तो जो हमारा dry weight है वो क्या है constant होता है तो maximum क्या है कि हम जब weight measure करते हैं तो कौनसा weight measure करते हैं ड्राइवेट में जा बढ़ते हैं, ठीक है, सुलिए, यह हो किया हमारा कुछ लीविंग के बायो मास के बारे में, ठीक, यह बायो मास मैंने आप कुप्यों पढ़ाया, इसके पीछे भी क्या है, एक रिजन है, ठीक, देखो यहर हमारा जो वर्ड है न, क्या है कि, यह क्या है, की स्टोर्ड स्पीसीज, की का मतलब भी क्या होता है, मेल, क्या होता है, मेल, तो हमारा जो एको सिस्ट्रम है, हमारा जो एको सिस्ट्रम है, उसमें क्या है कि, कोई न कोई ऐसा और्गिनीजम होगा, जो कि क्या है, मे रोल प्लिक करता होगा, जैसे मैं आपको यह एक्जामपॉल दर्सम्धारता हूँ, विस्वे सब को पता ही हो गया, हर्वी वोरस, कानी वोरस और ओमनी वोरस वोरा ठीक, क्या है कि plants क्या है plants से ही हमें भी खाना मिलता और animals को भी खाना मिलता है तो मान लो क्या था ये कोई plant है ठीक अगर आपको नहीं दिख रहा हो तुम्हें हाँ बनाँगा मान लो क्या है ये कोई plant था इसको किस ने खाया फिर इसको किस ने खाया lion ने खाया माल लो कुछ देर के लिए क्या माल लेते हैं कि यहां जो एरिया है जो इनवारमेंट है वहां पर लायन नहीं है क्या नहीं है लायन नहीं है कुछ देर के लिए हम क्या है माल ले रहे हैं कि यह जो एरिया है यहां पर कोई क्या है की स्टोरी स्पीसीज नहीं है होगा क्या माल यहां पर क्या है मालो यह ग्रासी है तो क्या है कि ग्रास है और ढिंदट सै्जित कर रहे होंगे अपने प्रोब्लम कहां पर आ जाएगी कि जब जब से जादा वो जाएंगे तो क्या होगा हमारा कि ग्रास क्या है कम पढ़ जाएगा इनको खाने के लिए फिर इनके बीच में क्या होने लगेगा competition होने लगेगा competition होने लगेगा जोग आपसे marmit करने लएए किसी के लिए मुझे घास खाना है मुझे घास खाना है मार पीट करने लएए तो क्या है इसी marmit को इसी competition को क्या है बचाने के लिए हमारे क्या है environment में कुछ keystone species रखे हो गए इस एक्जाम्पल में कौन सा है लायन ऐसा नहीं है कि बस यही एक्जाम्पल होता आप फिश का भी एक्जाम्पल ले सकते हो तो यहां पर लायन का यह फेमस एक्जाम्पल इसलिए मैंने लिया है तो क्या है डियर को कौन खाता है लायन खाता है जाला था तो उनके लिए क्या है competition होना था कि इस चाइवाया से लेकिन इस environment में क्या एक lion भी है जो कि क्या है keystone species क्या है keystone species है तो यह क्या है deer को खाएगा तो उसके वाद से क्या होगा कि deer का population क्या है maintain रहेगा और जब deer का population maintain रहेगा तो क्या है घास के लिए competition नहीं होगा तो यही ता किसका example की stone species का example तो आपको समझ में आ रहा होगा कि key stone species क्या है इतना जरूरी क्यों है ठीक की stone species के बारे में आ रहा है एक कुल कंक्यूजन हो तो आप comment box में बोल सकते हैं ठीक है नेक्स्ट जो हमारा word है वो क्रिटिकल लिंक species क्या है पांचवा क्या है क्रिटिकल लिंक species यह क्या करता है यह रवड़ी क्या है link connection यह क्या करता है मालो कि यह कोई living organism है यह कोई मालो यह और इसी को हम क्या बोलते हैं सब्सक्राइब क्रिटिकल लिंक species देखो एक कोई living organism है एक कोई living है यह फिर non living है तो यह दोनों को connect कर रहे हैं उसी को हम क्या क्या बोलता है और fiscal प्रीटिकल लिंग इस्पिसीज की होता है यह क्या होता इविंग होता है ठीग है यह नलेक्ट नहीं हो सकता है क्या भोलता हूं कि एक लिविंग फित्य करने वारे आपको यह को समय आ रहा हूं, ठीक है, तो आप लोग अब डिस्टर्ड हो रहा हूंगे, दोसकी लिए, sorry, मैं example देता हूँ आपको, आसे माल लो, कि ये कोई plant है, free है, ठीक, light powder है, ठीक, क्या हो रहा है, light powder है, ठीक, ये फंगस कौन सा काम कर रहा है, एक living को दूसरे living से, या फिर non living से क्या कर रहा है, जोड़ रहा है न, फंगस क्या कर रहा है, कि soil से क्या लेगा, minerals लेके किसको देगा, plants को देगा, मतलब क्या है, कि ये किस चीज़ का काम कर रहा है, link का का काम कर रहा है, कि यहां से जो है, transport क्या चीज़ कर रहा है, plant को कर रहा है, तो ये हमारा fungus से ये क्या है, link का काम करेगा, ऐसे क्या है, famous example आ क्या याद रखेंगे हम इसका critical link species का mycorrhiza, mycorrhiza myco का मतलब क्या होता है fungus और rhizae का मतलब root, क्या गड़ता है root जो plant का root होता है उसके बीच से क्या connection बनाता है, ठीक है soil के साल तो यह था हमारा example, problem हो अगर जो video pause करके आप back जाके भी देख सकते हो ठीक, यह video है इसलिए मैं बार बार repeat नहीं कर सकता क्योंकि वीडियो लंबा हो जाएगा तो यह कुछ terms थे, अब इन terms के बाद मैं थोड़ा सा बात करना चाहूंगा आप से community के बारे में ठीक, इसके बारे में community के बारे में देखो ना यार मैंने तुमसे क्या बोला था कि बहुत सारे organism मिलके क्या है population मना रहे मैंने जब लिखा था word organism and population तो वहाँ पर मैंने साफ साफ लिखा था क्या कि organism are the members of population फिर मैंने population का definition भी आपको क्या दिया था कि group of individuals of same species at a particular place at a particular time उसको मैंने क्या बोला था population बोला था अब क्या है न कि बहुत सारे different species के population मिलके क्या बनाते हैं community क्या different species के population मिलके क्या बनाते हैं community बनाते क्या different species के population मिलके क्या बनाते हैं मान लो कि ये ए पोपुलेशन है, ये बी पोपुलेशन है और ये सी पोपुलेशन है, मान लो ये जो ए पोपुलेशन है, ये प्लांट का है, ये जो बी पोपुलेशन है, ये एनिमल का है, और ये जो सी पोपुलेशन है, ठिक, ये किसका है, माईक्रोब्स का है, ठिक, तो य यह तीनों मिल के क्या है, यहाँ पर A, B, C, यह जो तीनों मिल के जो बनाएंगे वो क्या होगा, Community होगा, यह क्या हो गया, Community हो गया, क्या, कि यहाँ पर क्या क्या थे, Plant था, Animal था, Microbes था, और यह जो Community है, इसको हम क्या बुलेंगे, बाइवोटीक कम्यूटी तो मैं हल्का आपको आईडिया दे रहा हूं कि इसका कम्यूटी का क्या कि बहुत सारे डिफ्रेंट ग्रूप अफ इस्पेसीज मिलके इसे प्लाइंड का एक अलग इस्पेसीज का इंडिमीज़ुल का पॉपुलेशन है इन्दमल का अलग इस्पेस देखो तिक मैं वाल लिख रहा हूं नमबर तोई डावसीटी डिरेक्ली परपोंचनल टू नमबर तोई इस्पेसीज अब आप लोग यह देखिए कि मैंने क्या लिखाया कि जो डावसीटी वो किसके डावक्ली परपोंचनल है नमबर अफ इस्पीसिस के प्रोपोर्शनल है कहने का मेरा मतलब क्या है कि हम बात ही क्या कर रहे है कि कॉम्यूनिटी के बारे में कॉम्यूनिटी को क्या बोल रहे है कि डिफ्रेंट इस्पीसिस का पॉपुलेशन मिलके बना रहा है तो वो जो हमारा कॉम्यूनिटी का डावसीटी होगा वो जाइड सी बात है number of species के proportional ही होगा ठीक यही मैं मतलब बताना जाएगा देखो यार मैंने लिख दिया तो आपको समझ में आजना चेक्छा कि हम किसकी बात कर रहे हैं क्या बात कर रहें किना ज्यादा तो तो कख़ा बुलेंगी की इतना जाधा我们nya कि होगा quarter अब बात करते हैं कि यह हमारा community को कौन कौन से factors effect करते हैं मतलब diversity को सबसे पहला प्य क्या ले रहे है है जैसे मानलो ही, हमारा क्या है? इससे कुछ ذे सहांग बोलती है, इससे दूर जाते तो क्या होता है? इससे दो वर्ड होता है, latitude और longitude latitude और longitude देखो जार, जैसे-जैसे हम इक्यटर से दूर जाएंगे, वैसे क्या होगा? temperature कम होगा? जैसे जैसे temperature कम होगा ना वैसे वैसे क्या है species का population भी क्या होगा कम होगा और species का population कम होगा मतलब क्या है कि diversity हमारी क्या हो जाएगी घटेगी तो क्या है कि as we move away from equator क्या होगा हमारा temperature decrease करेगा temperature decrease करेगा तो क्या होगा population कम होगा मैं direct population बोला हूँ आप यह समझ जा रहा है कि different species के population और यह कम होगा तो क्या होगा हमारा diversity भी क्या होगा कम हो जाएगा ठीक तो यह था हमारा एक factor दूसरा factor आप हम देखते हैं दूसरा जो हमारा factor है वो कौन सा factor है climatic factor है कौन सा factor दूसरा factor जो community के diversity को effect करता है वो कौन सा factor है climatic factor climatic factor में क्या है देखो कि पहला क्या जाएगा हमारा temperature दूसरा क्या जाएगा rainfall गड़ा जाएगा देखो यह temperature और जो यह rainfall है इसका बहुत बड़ा रोल है ठीक और एक और तीसरा ले ले लेते हमकिया light देखो इनके बार में मैं तो कुछ बोलना चाहूंगा वीडियो लंबा हो सकता है यह तो temperature है यह सबसे main factor होता है अगर कोई आपसे पूछ है कि अच्छा आप यह बताओ कि यह जो हमारा climatic factor है जो कि तीन आप बता रहे हो कौन कौन सा पहला बोल रहे हो आप temperature डूसरा rainfall बोल रहे हो और light बोल रहे हो तो आप हम यह बताओ कि इन तीनों में सबसे ज़्यादा important factor कौन सा है हम क्या बोलेंगे कि temperature फिर बोलेंगे अच्छा और दूसरा सबसे ज़्यादा important factor कौन सा है तो बोलेंगे rainfall जब यह temperature तो हम सबसे important factor क्यों बोल रहे है क्योंकि हमारे जो body में enzymes काम कर रहे होते है वो क्या है कि कि एक level तक ही efficient हो सकते है मालो कि यह हमारा parameter है कि यहां तक अगर जो भी enzyme आएगा वो अच्छे से काम करेगा लेकिन जैसे ही इस level से ज़्यादा temperature देंगे हम तो क्या होगा कि वो enzyme efficiently काम नहीं करेगा कोई-कोई तो क्या होंगे denatured हो जाएंगे जो proteins होते हैं हमारे वो क्या है high temperature पर क्या है degenerate हो जाते है खीक तो क्या है temperature बहुत important role play करता है ठीक है तो क्या बोल रहे हम कि temperature क्या है कि diversity के क्या करता है determine the distribution and diversity of community क्या लिखाया मैंने determine the distribution and diversity of a community temperature क्या है first important factor second important factor कौन सा है rainfall के बारे में बताने के लिए क्या है second important temperature बहुत important है और तीसरा फेक्टर जो लाइट है यह तो बहुत ही जरूरी है किसलिए यह नहीं रहेगा ना तो हम खाना नहीं खापाएंगे मर जाएंगे क्यों क्योंकि यह ही तो वह factor है जिससे एक हमारा बहुत बड़ा सा chapter बना हुआ है कौन सा photosynthesis कौन सा photosynthesis क्या है कि the process of making a food with the help of water sunlight और carbon dioxide बगेर यह जो light है photosynthesis अधूरा है तो photosynthesis कहने का मतलब क्या है productivity खाना ही तो बना रहे हो क्या है तो अज़ लाइल कैसे समी होगा तो क्या है हमारा productivity क्या होगा low होगा तो क्या है green यह तीनो फेक्टर क्या है climatic factor जो कि हमारे community को क्या करते हैं effect करते हैं ठीक है देखो यार और पांच मेट में वीडियो यह खतम करूंगा मैं फिर देखो कि क्या पढ़ लिया climatic factor पढ़ लिया temperature, rainfall और light उसके पहले हमने क्या पढ़ा था कि equator से दूर जाएंगे तो क्या होगा तीसरा factor पढ़ते है कि soil के बारे में soil भी बहुत important role play करता है मान लोगो कि अगर कोई soil fertile ही नहीं है तो उसका हमें कोई use ही नहीं है इसे तुम बचपन से पढ़ते हैं कि loamy soil is the best soil क्योंकि यो बहुत जादा fertile होता है तो soil ही क्याài determine करता कि इसे mwn потом जब उसका soil Mountain प्लांट नहीं करेंगे जब प्लांट अक्शे से ग्रोगह नहीं करेंगे तो उस से игाँ नहीं पाएंगे क्याया से खनी प्लांट क्यूंद इसलियकार क्या इक soil भी कॉले करता है जब मैं इस वीडियो में दो वर्ट के बारे में बात करूंगा, पहला है, इको टोन, देखो यार, यह जो मैंने वर्ट्स लिखवा रहा है, यह बहुत जरूरी है, समझना, यह इको टोन क्या है, यह है, ट्रांजीशन, जोन, बिटूइन, कम्यूनिटी, यह क्या बोल दिया आपने, ट्रांजीशन जोन, यह क्या होता है, एक ऐसा जोन, जहां पर क्या है, रेडियल चेंज, मतलब क्या है कि, चेंज होता रहता है, चेंज, अकर्स, ठीक, वो जोन, मान लो कि एक ये community है, इसमें A है, B है और C है, मान लो A plant का है, B animal का है, और C microbes का है, ये क्या है कि modify हो जाता है, ठीक, X, Y, Z में, जब एक community, modify होके, दूसरे community में, modify होके, modify होके, बदल जाता है, उसी को हम क्या बोलते हैं, eco tone बोलते हैं, क्या बोलते हैं, eco tone बोलते हैं, इसका एक और नाम होता यार, इसको बोलते हैं, tension zone, कौन सा zone, tension zone भी बोलते हैं, तो eco tone क्या है, transition zone between two communities, एक community modify होके, दूसरे community में जब बदलता हो, उसी को हम क्या बोलते हैं, eco tone बोलते हैं, ठीक है, और आज के वीडियो का हमारा लास्ट टर्म क्या है बायोटीक पुटेंशियल क्या बायोटीक पुटेंशियल देखो यार अगर आपने पहले से पढ़ा है तो आपके दिमार में कुछ वर्ट्स आ रहे होंगे नेटलीटी इमोटिलीटी वेगरा वह क्या है जब में पूपुलेशन ग्रोथ की बात कर रहा होंगा तो वह सब पढ़ाऊंगा और आपको तो पता से ग्याल तो ये पूपुटेंशियल यहां पर मतलब क्या आणा क्या मतलब है क्या मतलब है यहांपर कैपसिटी ठीक है तो क्या बोलते हैं हम की अंडर मोस्ट फेवरेबल कंडीशन क्या है कि कोई भी प्लांट या कोई भी स्पीसीज क्या है अपना मेक्सीमम प्रोडक्टिवीटी सो करेये क्या मैं बोल रहा हू같ए एक प्लांट है मानरोग है यह मारकर रचाए और इस प्लांट है ज्या या जो favorable condition है मैंने तुझे दिया फिर क्या है कि उस favorable condition में जो productivity शो करेगा ना ये plant उसी को हम क्या वो लेंगे आप फिर से जानना चाहते हो तो आपके comment section में बताएगे आप ठीक है फिर आम next video में मिलते हैं किस पर abiotic factors पर बात करते हो आप next video में मिलते हैं ओके all the best